नमस्कार दोस्तों, आज फिर आपका स्वागत है Crown Immigration के YouTube चैनल पर। तो आज हमारा जो टॉपिक है MBBS in Mauritius, उसके बारे में डिस्कस करेंगे। एमबीबीएस से रिलेटेड हमारे चैनल के ऊपर कम से कम 50 वीडियोस हैं। एमबीबीएस में अगर आपने किसी भी फॉरेन कंट्री में एडमिशन लेना है तो Crown Immigration आपकी 100% हेल्प कर सकती है। तो हमारी ही एक ऐसी एजेंसी है जो कि हर एक कंट्रीज़ को डील कर रही है एमबीबीएस एडमिशन्स में, क्योंकि आपको मैक्सिमम जो कंसल्टेंट मिलेंगे वो जो प्रमोटेड कंट्रीज़ हैं या जो रशियन कंट्रीज़ हैं, चाहे वो रशिया को लेकर चलो, चाहे यूक्रेन को लेकर चलो, चाहे बेलारूस को लेकर चलो, ऐसी कंट्रीज़ वाले चाइना को लेकर चलो, कजाकिस्तान को लेकर चलो, तो ऐसे कंट्रीज़ वाले आपको लाखों कंसल्टेंट मिल जाएंगे। लेकिन जैसे मैंने कुछ दिन पहले वीडियो डाली थी MBBS from top ten countries, तो अगर उनमें भी आप एमबीबीएस करना चाहते हैं, जिसको हम फर्स्ट वर्ल्ड कंट्रीज़ कहते हैं, चाहे वो आप यूके को लेकर चलें, चाहे आयरलैंड को लेकर चलें, चाहे यूएसए को लेकर चलें, कनाडा को लेकर चलें, चाहे न्यूजीलैंड को लेकर चलें और चाहे ऑस्ट्रेलिया को लेकर चलें, तो इवन मैंने बहुत सारी वीडियोस में बार बार यही रिक्वेस्ट करता रहता हूँ कि आप अपने बच्चों को जो एमबीबीएस का इंटरनेशनल एग्ज़ाम्स होता है, क्योंकि बहुत सारी जो फर्स्ट वर्ल्ड कंट्रीज़ हैं उनके लिए इंट्रेंस एग्ज़ाम्स हैं, तो उनको आप अपने बच्चों को उनमें ज़रूर मतलब अपेयर करवाएं। जैसे कि आई मेट का एग्ज़ाम है जो कि इटली के लिए एप्लीकेबल है, क्योंकि इटली में वहाँ की गवर्नमेंट यूनिवर्सिटीज़ में एमबीबीएस जो है कि वो फ्री टाइप की है। इवन इटली गवर्नमेंट भी बच्चों को 5000 यूरो तक का ग्रांट भी ऑफर करती है। बट इटली में प्रॉब्लम ये है कि इटली गवर्नमेंट आज की डेट में इंटरनेशनल स्टूडेंट्स के लॉट ऑफ वीज़ाज बहुत रिफ्यूज़ कर रही है। तो इसी तरीके से अगर आपने ऑस्ट्रेलिया, न्यूजीलैंड या यूके से करनी है तो उन कंट्रीज़ में यूकैट, एमकैट जो एग्ज़ाम्स होते हैं, जहाँ जैम सेट एग्ज़ाम्स हैं, इस टाइप के एग्ज़ाम्स देने पड़ते हैं, तो वो जो एग्ज़ाम्स होते हैं उसमें आप अपने बच्चों को ज़रूर अपेयर करवाएं। तो इसी तरीके से मैंने बताया था कि हम शेंगन कंट्रीज़ को भी डील करते हैं, क्योंकि शेंगन में हमारे पास आप हंगरी को लेकर चले, पोलैंड को लेकर चलें, लाटविया, लिथुनिया, एस्टोनिया को लेकर चलें, या चेक रिपब्लिक को लेकर चलें, वहाँ पर भी हम आपके बच्चों को भेज सकते हैं, डिपेंड आपका बजट क्या है। तो इन जो शेंगन कंट्रीज़ मैंने अभी बोली हैं, इनके जो इनटेक है बहुत सारी कंट्रीज़ के ऑलरेडी ओपन हो चुके हैं, जिन्होंने सितंबर में इन कंट्रीज़ में एमबीबीएस करने के लिए जाना है। अगर आपका बजट इन शेंगन कंट्रीज़ के लिए नहीं बनता तो आप फिर प्रायोरिटी जो यूरोपियन कंट्रीज़ है, रोमानिया और बुल्गारिया को दें। रोमानिया और बुल्गारिया भी यूरोपियन कंट्रीज़ हैं, तो वहाँ पर वहाँ से भी हम आपकी एमबीबीएस करवा सकते हैं। अगर बजट थोड़ा बहुत और ठीक है तो फिर मैं माल्टा और साइप्रस को भी रिकमेंड करता हूँ, तो वहाँ से भी आप एमबीबीएस कर सकते हैं। तो हमारे पास बहुत सारे ऑप्शंस हैं। तो आज जो हमारा डिस्कशन रहेगा मॉरिशस के ऊपर। मॉरिशस के अंदर तीन यूनिवर्सिटीज़ हैं, यहाँ पर आप MBBS में एडमिशन ले सकते हैं। जैसे एसएसआर मेडिकल यूनिवर्सिटी है, यूनिवर्सिटी यूनिवर्सिटी ऑफ मॉरिशस है और इसी तरीके से अन्ना मेडिकल यूनिवर्सिटी है। ये तीन यूनिवर्सिटीज़ हैं जिनमें हम आपकी हेल्प कर सकते हैं वहाँ पर एडमिशन्स के लिए। तो यहाँ की जो फीस स्ट्रक्चर है वो 8000 यूएस डॉलर से लेकर 12000 यूएस डॉलर है। तो अब ये लेकर चले सात सात साढ़े सात लाख से लेकर 10 लाख का ईयरली यहाँ पर जो एक्सपेंसेस है ट्यूशन फीसिस का। इसी तरीके से यहाँ की जो MBBS है वो पाँच साल की है। मॉरिशस ये अफ्रीकन कंटिनेंट है, इसको आइलैंड भी कहते हैं। तो मॉरिशस के हम फैक्ट एंड फिगर के बारे में भी बात करेंगे। तो इसकी जो पॉपुलेशन है वो 12 लाख की है। इसकी जो ऑफिशियल लैंग्वेज है इंग्लिश और फ्रेंच है। जो बच्चे फ्रांस में या कनेडियन कनाडा में अपना कैरियर बनाना चाहते हैं तो यहाँ से स्टडी करने के बाद, फ्रेंच सीखने के बाद, क्योंकि फ्रेंच कॉलोनी रहा है, ये यूके की भी कॉलोनी रहा, फ्रेंच भी इनकी ऑफिशियल लैंग्वेज है, तो यहाँ से आप बहुत सस्ते तरीके से अपनी फ्रेंच लैंग्वेज सीख सकते हैं। तो आपको बहुत सारी कंट्रीज़ में फ्रेंच बोली जाती हैं, वहाँ पर आप सेटल भी हो सकते हैं। इसी तरीके से इसकी जो कैपिटल है वो पोर्ट लूसी है और इसकी जो करेंसी है वो मॉरिशस रुपी है, जो कि एक मॉरिशस रुपीस लगभग इंडियन रुपीस के दो के इक्विवेलेंट है। तो अगर आप यहाँ पर जाना चाहते हैं, Crown Immigration आपकी 100% हेल्प कर सकती है अगर आपका बजट ये चालीस से चालीस हज़ार से लेकर पचास हज़ार यूएस डॉलर का है। तो यहाँ पर MBBS करने के भी काफ़ी बेनिफिट है। पाँच साल की MBBS है और इंडिया और मॉरिशस के बहुत अच्छे रिलेशन हैं। आप अगर वहाँ पर जाएंगे तो आपको वहाँ पर हिंदी स्पीकिंग लोग भी मिलेंगे और यहाँ पर मॉरिशस में आपको बहुत सारे बिहारी भी मिल सकते हैं। बिहारियों को भी वहाँ पर लेकर गए थे पहले बहुत सारे, फिर अभी बिहारी आज की डेट में वहाँ पर अपने बिजनेस और बहुत अच्छी तरीके से सेटल्ड हैं। तो बहुत नज़दीक है, ये भी बहुत अच्छा बेनिफिट है। इवन अगर अपने आप पेरेंट्स को भी वहाँ पर रीलोकेट करवाना चाहते हैं, कोई सेटलमेंट पॉलिसीज़ देखते हैं, तो उसमें भी Crown Immigration आपकी हेल्प कर सकती है। तो एडमिशन्स के लिए क्राइटेरिया क्या है कि आपके जो मिनिमम परसेंटेज हैं पीसीबी में 65% से कम ना हो। तो यहाँ पर भी नीट की रिक्वायरमेंट है, क्योंकि इन कंट्रीज़ में भी हमारे इंडियन स्टूडेंट जाते हैं तो इन यूनिवर्सिटीज़ को भी मालूम है कि नीट के बगैर हम एडमिशन्स नहीं देंगे। तो बहुत सारी जो फर्स्ट वर्ल्ड कंट्रीज़ है, they are not bothered about the NEET, वो कहते हैं हमें क्या लेना देना नीट में। तो नीट होना ज़रूरी है आपका। तो यहाँ पर दो इंटेक आपको मिल सकते हैं, एक सितंबर वाला जो ऑलरेडी स्टार्ट हो चुका है, एक अप्रैल वाला भी आपको इंटेक मिल सकता है। तो एडमिशन क्राइटेरिया सिर्फ आपकी परसेंटेज के ऊपर डिपेंड है। अगर आपने यूनिवर्सिटी ऑफ मॉरिशस में पढ़ने जाना है, वहाँ पर अगर आपके अच्छे परसेंटेज होंगे तो तब आपको एडमिशन मिलेगा। तो यहाँ पर हम आपका इजीली एडमिशन करवा सकते हैं अगर आपका बजट अप्रोप्रिएट है।
तो यहाँ पर जो वीज़ा प्रोसेस है, यहाँ पर इलेक्ट्रॉनिक वीज़ा मिलता है, ई वीज़ा जिसको कहते हैं, पेपर वीज़ा होता है। तो एडमिशन क्राइटेरिया के लिए कि आपके जितने भी एकेडमिक डॉक्यूमेंट हैं, साथ में आपकी पुलिस क्लियरेंस सर्टिफिकेट जो कि पासपोर्ट ऑफिस से इशू होती है वो, और ये सारे डॉक्यूमेंट, और साथ में एक बैंक स्टेटमेंट जिसके अंदर आपके पेरेंट्स के अकाउंट में आठ लाख रुपया पड़ा हो, पाँच से लेकर आठ लाख रुपया पड़ा हुआ हो, तो ये सारे डॉक्यूमेंट जब हम वहाँ पर भेज देते हैं थ्रू स्कैन कॉपी, तो वहाँ की जो रिस्पेक्टिव कॉलेज या यूनिवर्सिटी है वो डायरेक्टली अपने इमिग्रेशन में ये सारे डॉक्यूमेंट सबमिट करती है। तो सबमिट करने के बाद वहाँ से वीज़ा अप्रूव्ड होके आ जाता है, पेपर वीज़ा टाइप का मिलता है वीज़ा। तो वो वीज़ा जब हमारे पास मिल जाता है तो उस वीज़ा को लेकर बच्चा फ्लाई मतलब कर सकता है। तो यहाँ पर भी वन टाइम चार्जेस हैं ये यूनिवर्सिटीज़ के। कोई यूनिवर्सिटी वन टाइम चार्जेस तीन लाख मांगती है, किसी के साढ़े तीन लाख हैं, डिपेंड है कि कौन सी यूनिवर्सिटी में आप जा रहे हैं। तो इसके अलावा हमारे भी सर्विस चार्जेस हैं, हम भी सर्विस चार्जेस, फिर हमने बता दिया कि सर्विस चार्जेस जो भी डिसाइड करने हैं आपने करने हैं कि आपने हमें हज़ार यूएस डॉलर देने हैं, पंद्रह सौ देने हैं, दो हज़ार देना है या तीन हज़ार देना है, ये आपके ऊपर मैंने छोड़ दिया है। तो हर एक वीडियोस में मैं बार बार ये बताता हूँ कि हमारी ही एक ऐसी कंपनी है जो कि सर्विस चार्जेस ओपनली बताती है। तो आपने जो भी पैसे देने हैं, जो भी फीसेस देनी है, वो डायरेक्टली आपने यूनिवर्सिटी के अकाउंट में डालने हैं। ये नहीं है कि मैं कहूँगा कि मेरे अकाउंट में डालने हैं। तो आप जितने भी MBBS से रिलेटेड वीडियोस देखेंगे भी कोई भी अपनी सर्विस चार्जेस डिस्क्लोज नहीं करता बैठकर चैनल के ऊपर। वो बस यही बताता है कि मैंने पचास स्टूडेंट भेज दिए हैं, मैंने इतने स्टूडेंट भेज दिए हैं, जहां आपको मोटिवेशन देगा कि USMLE का पासिंग परसेंटेज इतना है इस यूनिवर्सिटी का, पी लैब का इतना है, अपना जो नेक्स्ट एग्जाम्स है MCI का जो पासिंग रेट है इतना है। वो सिर्फ आपको एक मोटिवेशन देगा कि मेरी यूनिवर्सिटी में परसेंटेज इतने हैं, मैंने ये कर दिया, मैंने वो कर दिया, लेकिन जो फैक्ट है वो कोई नहीं बताएगा। तो हर एक बच्चे और हर एक पेरेंट से मेरी रिक्वेस्ट है कि जब भी आपने किसी भी फॉरेन कंट्री में MBBS करने के लिए जाना है, चाहे क्यों मैं भी क्यों एजेंट ना हूँ, चाहे कोई भी हो, तो फर्स्टली आप अपने लेवल पर जरूर वर्कआउट करें उस कंट्रीज़ के बारे में, वहाँ की यूनिवर्सिटीज़ के बारे में, उसके बाद डिसीजन लें। तो अभी लास्ट ही मेरी यही रिक्वेस्ट है कि अगर आप MBBS से रिलेटेड और भी वीडियोस देखना चाहते हैं तो आप मेरे चैनल को ब्राउज करके देख सकते हैं। पचास से साठ वीडियोस मेरे चैनल के ऊपर पड़ी हुई है। तो अगर आपको ये मेरी वीडियो अच्छी लगी, इसको लाइक एंड शेयर करना ना भूलें। Thank you.